भक्तिभाव से निकाली गई पोहरी नगर में श्री जिनेंद्र देव की शोभायात्रा, नगर में जगा जगा भक्तों निकी आर्ती, जैकारों से गूंजना मन हुआ वातावरण, पोहरी में धूमधाम से निकाली गई जिनेंद्र देव की शोभायात्रा, पोहरी में दक्ष लक्षड महापर्व की समापन के बाद प्रतिवर्ष की भाती इस वर्ष भी बड़े हर्शो लास के साथ श्री जीनेंद्र देव की शोभायात्रा निकाली गई आपको बता दे की जैन समाज के इतेश जैन ने बताया कि सुभा आदिनाथ दिगंबर जैन मंदिर पर जीनेंद्र देव का अभिशेख शांतीधार सहीद पूजन के बाद श्री जीनेंद्र देव की शोभायात्रा निकाली गई सुभा से ही मंदिर में भक्तों का ताता लगना शुरू हो गया इस शोभायात्रा की तैयारी जैन समाज ने बड़े ही भक्ती सिकी थी भगवान को रत में सवार करके भक्तों ने नगर में शोबायात्रा शुरू की सुबह 11 बजे से जीनेंद्र देव की शोबायात्रा आधिनाध दिगमबर जैन मंदिर से प्राणम होई शोभाय आत्रा नगर के जल मंदिर रोड पर पहुची जहाँ पर प्रतिवर्ष की भाती इस वर्ष भी कलश आर्ती वा फूलमाला की बोलियां लगाई गई शोभाय आत्रा नगर के मुख्यमार्गों से होते ही बड़े ही दूमदाम से मैं चौरह पहुची नगर में भक्ती भक्त जूम जूम के नाच रहे थे भगवान के जयकारे लगा रहे थे नगर में भक्ती भाव से भगवान की आर्ती करने का स्वभागे भक्तों कुमिला चौरह से होते हुए वापिस जैन मंदिर पहुची जहाँ जीने इंद्र देप का पूजा आर्चना कर शांतिधारा का शोबायाद्रा कर समापन किया गया शिवपुरी से बेंड बाजे द्वारा भी जैन के भजनों पर शांदार प्रस्तुती दे गई पुरी से संबाद्धाता दर्मेंदर शर्मा की रिपोर्ट